नमस्कार, गुड आफ्टरनून। आप सभी का पुनः आपके अपने HITAARTH IAS के कोचिंग संस्थान की इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे स्वागत है। चलिए फटाफट जुड़ जाइए, ठीक है। हम लोग आज अपवाह तंत्र का अगला क्लास करेंगे, ठीक है। अपवाह तंत्र का क्लास आप लोगों ने शुरू कर लिया है, बहुत अच्छे से आप लोगों ने कल का क्लास अटेंड किया है। आज हम बात करने वाले हैं अपवाह तंत्र की अगली क्लास पे, ठीक है। चलिए, क्लियर है, ऑडियो वीडियो क्लियर है? एक बार चेक कर लीजिएगा ऑडियो वीडियो को, है ना। चलिए, मैं बहुत ज़्यादा कमेंट को नहीं लूँगा, समय थोड़ा सा अभाव रहेगा, मैं चाहता हूँ कंटेंट आपको ज़्यादा दूँ, नज़र रहेगी बट बहुत ज़्यादा मैं आपसे बातचीत नहीं कर पाऊँगा। क्लियर है? सीधा टू द पॉइंट चलेंगे प्रश्नों पे। चलिए, क्लियर है आप लोगों को ये भी पता है कि हमारे संस्थान के द्वारा नया कोर्स लॉन्च किया गया है एसआई का, आप चाहें तो उसमें क्या है जुड़ सकते हैं। तीन दिन का फ्री डेमो क्लास रहेगा, आके बैठ सकते हैं, चीज़ों को देख सकते हैं। बहुत कम शुल्क में आपको बहुत बेहतरीन क्लास पढ़ाई जाएगी। क्लियर है? चलिए, आज का पहला सवाल कि गंधेश्वर मंदिर किस नदी के तट पर स्थित है, ये पूछना चाह रहा है। ठीक है, जब बात आती है गंधेश्वर मंदिर की तो थोड़ा सा मैं आपको बता दूं, ये गंधेश्वर मंदिर आपको मिलेगा महासमुंद में। कहाँ मिलेगा? महासमुंद में। ठीक है, याद रखना इस महासमुंद के अंतर्गत गंधेश्वर महादेव मंदिर है, इनका जीर्णोद्धारकर्ता के बारे में एक जानकारी मिलती है। ठीक है, निर्माणकर्ता क्या है जनरली इनकी जानकारी कम है। नाम मिलेगा चिमन जी भोसला। ठीक है, भोसला शासक है चिमन जी भोसला, इन्होंने इसका क्या है जीर्णोद्धार करवाया है, ये आपको जानकारी मिलेगी कहीं से। प्रश्न एक, यहाँ पे फैक्ट अनेक, इसका आंसर होगा क्या? महानदी। ठीक है, महानदी के बारे में आपने बहुत अच्छे से पढ़ा है, इसके बारे में आठ सौ अंठावन इसकी क्या है लंबाई है। ठीक है, दो सौ छियासी किलोमीटर टोटल इनका प्रवाह है छत्तीसगढ़ में। छत्तीसगढ़ से उद्गम होने वाली अगर देखें नदी में तो सबसे लंबी नदी यही दिखती है। ठीक है, अरपा नदी की जब बात आए तो ये बिलासपुर क्षेत्र ध्यान रखिएगा भाई, बी एल एस लिख रहा हूँ। ठीक है, बिलासपुर क्षेत्र से खोंडी खोखसरा के पहाड़ी से उद्गम होता है। पैरी नदी का भातरीगढ़ पहाड़ी गरियाबंद क्षेत्र, और खारी नदी की जब बात आती है तो पेटचुआ की पहाड़ी। पूरे प्रश्नों का सार बार बार समझा दे रहा हूं आपसे। जो बच्चा बोलता है सर मुझसे नदी वाला पोर्शन याद नहीं होता, उद्गम याद नहीं होता, ये मेरी जिम्मेदारी। आप क्लास को अटेंड करो, आपको याद करने की भी जरूरत नहीं, आराम से इतना बार पढ़ लोगे कि वो खुद आपसे याद हो जाएगा। क्लियर है? चलिए, निम्न स्थानों में से कौन सा क्रम दक्षिण से उत्तर है ना, दक्षिण से उत्तर महानदी के सम, समीपवर्ती क्षेत्रों में स्थित है, ये पूछ रहा है। आपने देखा होगा कि जब भी आप धमतरी क्षेत्र से जब महानदी का उद्गम होता है तो इस तरह क्या है इनका प्रवाह क्षेत्र देखेंगे और इस तरह से जाकर क्या है एक नदी मिल जाती है, कौन सी? शिवनाथ। तो इस क्षेत्र से अगर देखेंगे तो दक्षिण से उत्तर के क्रम में उसके समीपवर्ती मतलब महानदी के तट पे स्थित शहरों का नाम पूछा जा रहा है, इसको आपको बताना है। और बताना कैसे है? दक्षिण से उत्तर, मतलब इधर से स्टार्ट करेंगे और उत्तर की ओर लेकर चलेंगे। क्लियर है?
सिरपुर कहाँ है भाई? तो सिरपुर कहाँ है? यहाँ पे शॉर्ट में लिख दे रहा हूँ, एम महासमुंद में। राजिम कहाँ है? जी गरियाबंद में। एस शिवरीनारायण बात करें तो जेसी लिख रहा हूँ जांजगीर चांपा, और पी पलारी मतलब बी बी लिख रहा हूँ बलौदा बाजार, ठीक है, बी बी, ठीक है, बलौदा बाजार की बात हो रही है, ठीक है, पत्नी वाला बीबी नहीं है भाई, ठीक है। अब देखेंगे तो सबसे अगर नीचे में पहले दिखता है कौन सा भाई, तो सबसे पहले दिखेगा कौन सा? गरियाबंद। तो गरियाबंद के अंतर्गत राजिम पड़ता है, मतलब इसका आंसर आपको दिखेगा ऑप्शन नंबर बी। राजिम की जब बात आती है तो राजिम के बारे में याद रखना, इसी को छत्तीसगढ़ का क्या बोलते हैं भाई? प्रयाग बोलते हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है। इसमें पैरी, ठीक है, सोंढूर और महानदी का आपको क्या है, मिलान स्थल दिखेगा, ठीक है। तीनों नदी के संगम पे जो स्थित शहर है जिसका नाम है क्या? राजिम। छत्तीसगढ़ के इसको प्रयाग कहते हैं, याद रखिएगा, बहुत महत्वपूर्ण है। बाकी सिरपुर वगैरह को भी ध्यान रखिएगा, इतिहास की दृष्टि से भी काफी महत्वपूर्ण जगह है, ठीक है। शिवरीनारायण में भी आपको अलग अलग नदियों का संगम दिखेगा, समय के साथ मैं उसको डील करते जाऊंगा। क्लियर है? एक ही मैं सबको अगर बता दूं तो फिर क्या है, समझ नहीं आएगा आपको, हौच पौच हो जाएगा। क्लियर है? तो इसका आंसर होगा क्या? Option number B. Mahanadi के उत्तरी भाग से मिलने वाली नदियों का क्रम पूर्व से पश्चिम पूछ रहा है, मतलब ये अगर हम देखें ये महानदी है तो महानदी से उत्तर में, मतलब इस तरह से देखना है, इधर से मिलने वाली नदियों का क्रम इस तरह से कौन कौन सी नदियां आके इसमें मिल रही है, इसके बारे में ये जानकारी चाह रहा है। इसका अगर हम आंसर देखना चाहें, ठीक है, आप अपना कंटिन्यू कमेंट कीजिए, मेरा कमेंट पे ध्यान रहेगा भाई। चलिए, तो महानदी के उत्तरी भाग से मिलने वाली नदियों का अगर क्रम में देखें तो सबसे पहले आपको तो दिखेगा एक नदी का नाम मिलता है इब नदी। कौन सी नदी? इब नदी। लेकिन इब नदी तो इसमें ऑप्शन में है नहीं, तो इब के बाद आप देख सकते हैं भाई केलो नदी आता है, ठीक है। केलो के बाद आप देखेंगे मांड वगैरह देखेंगे, ठीक है। मांड वगैरह के बाद आपको आगे अगर बढ़ेंगे तो बोरई वगैरह दिखेगा, ठीक है। तो केलो, मांड, बोरई और उसके बाद दिखेगा कौन? हसदेव, ठीक है। तो केलो के बाद आता है मांड, मांड के बाद बोरई, बोरई के बाद हसदो। आपको अंतिम रूप से दिखेगा हसदो, ठीक है। कौन दिखेगा? हसदो। और हसदो के बाद की कुछ नदियां जो बड़ी महत्वपूर्ण नदियों में, ठीक है, फिर आ जाएगा लीलागर, अरपा वगैरह, वो फिर क्या शिवनाथ की सहायक नदियों में क्या है आकर शामिल हो जाएगा, ठीक है। तो इसका सही क्या होगा? केलो नदी, मांड नदी, बोरई और हसदो, ये सीक्वेंस को याद रखना। अब आपके लिए जो महत्वपूर्ण है कि भाई आपको पूछे कि महानदी के उत्तर से मिलने वाली नदियों का नाम बताइए, तो ये सभी नदियां महानदी के उत्तर से मिलने वाली नदियों का नाम है। महानदी की सहायक नदी के नाम बोले तो ये सभी नदी क्या है, महानदी की सहायक नदी में शामिल होता है। तो प्रश्न वही है, आपका पढ़ने का तरीका बदलना चाहिए। आपको प्रश्न, एक प्रश्न में कितना प्रश्न आप देख सकते हैं वो आपकी नजर के ऊपर डिपेंड करता है। क्लियर है? कोई व्यक्ति एक चीज को जब देखता है तो उसी में क्या है वो अपना असफलता देखता है, और उसी चीज में कोई व्यक्ति अपना ऑप्शन ढूंढ लेता है कि ये मेरा क्या है, ये मेरे लिए सटीक ऑप्शन है। क्लियर है? चलिए, तो आप देखेंगे तो केलो, मांड, बोरई और हसदो, तो ये उत्तर से मिलने वाली नदियों का नाम भी यही है। दूसरा चीज कि भाई ये सभी सहायक नदी है किसकी? महानदी की। ध्यान रखिएगा, महानदी की दूसरी सबसे बड़ी सहायक नदी के रूप में आपको कहीं ना कहीं दिखेगा नाम हसदेव वगैरह का।
पहला नाम मिलता है शिवनाथ का, दूसरा दिखता है हसदेव वगैरह। ये भी आपके लिए फैक्ट हो सकता है। बहुत बढ़िया, आप लोग कंटिन्यू करिए, है ना, मैं ध्यान दूंगा बट थोड़ा सा कम रहेगा। चलिए आगे, शिवनाथ नदी निम्नांकित की एक सहायक नदी है। तो शिवनाथ नदी किसकी सहायक नदी भाई, ये बताने की जरूरत तो नहीं है, ठीक है, किसकी है, महानदी की सहायक नदी है, ठीक है। गोदावरी की जब बात आए तो गोदावरी जानते हो भाई, गोदावरी अपवाह तंत्र, ठीक है, छत्तीसगढ़ के दक्षिणी भाग में ये क्या है, प्रवाहित होती है। इसमें हमारे यहाँ की इंद्रावती नदी महत्वपूर्ण नदी का नाम बता रहा हूँ भाई, इंद्रावती की बहुत सारी अलग अलग सहायक नदी है, प्लस सबरी नदी, तो ये कुछ बड़ी बड़ी नदियां इनकी सहायक नदी में दिखेगा। ये इंद्रावती इसी के सहायक नदी है। हसदो नदी आपने पढ़ा है, हसदो नदी भी महानदी की सहायक नदी है। तो शिवनाथ नदी महानदी की सबसे बड़ी सहायक नदी के रूप में दिखोगे और दूसरा सबसे बड़ी सहायक नदी के रूप में हसदो दिखता है, ठीक है। ये कैमूर पर्वत वगैरह से जिसका आपको उद्गम वगैरह दिखेगा विशेष, ठीक है, कैमूर पर्वत कोरिया क्षेत्र वगैरह से इसका उद्गम दिखेगा। इसमें हसदो बांगो परियोजना है, ध्यान रख लीजिएगा, बहुत बार पूछा गया है हसदो बांगो, या इसी का वर्तमान नाम मिनी माता परियोजना बोला जाता है, ठीक है, माचाडोली क्षेत्र वगैरह में दिखेगा। तो बहुत सारी चीजें हैं, इसको ध्यान रखना। चलिए क्लियर है। यहाँ पे गोदावरी वगैरह की बात आती है तो इंद्रावती वगैरह को विशेष आप ध्यान रख सकते हो, ठीक है। इंद्रावती पे एक बहुत महत्वपूर्ण परियोजना है बोधघाट परियोजना, संभवतः ये टेस्ट में पूछा गया था क्या, ठीक है। तो बोधघाट परियोजना वगैरह इंद्रावती पे आपको दिखेगा बस्तर क्षेत्र में, ठीक है, बस्तर संभाग में, ध्यान रखना। चलिए, शिवनाथ नदी का उद्गम किस स्थान से होता है ये पूछ रहा है, ये पुराना प्रश्न है, आपको इसको करेंट के साथ अप-, अपडेट करना है भाई। करेंट में जो चीज चल रही है पाना बरस की इस पहाड़ी के साथ, अगर ये ऑप्शन में ना हो तो आपको मैं पहले बता चुका हूं संभवतः, और नहीं अगर सुने होंगे ध्यान से तो दोबारा सुन लीजिए, गढ़चिरौली महाराष्ट्र क्षेत्र से उसका उद्गम दिखाता है। क्लियर है। देवगढ़ की जब पहाड़ी की बात आती है तो ये देवगढ़ वगैरह आप ध्यान रखिए, हसदो नदी वगैरह, बैलाडीला की पहाड़ी याद रख लीजिए। तो आपने डंकनी संगनी नदी वगैरह का नाम सुना होगा तो इनका आपको उद्गम इसी क्षेत्र से दिखेगा। और ये जो सिहावा है जिसका प्राचीन नाम आपको मिलेगा सुक्तिमती, ठीक है, आपने पढ़ा होगा, और यहीं से उद्गम होता है महानदी का, यहीं पे स्थित है श्रृंगी ऋषि का आश्रम, इस बात को ध्यान रखिए। इसी को छत्तीसगढ़ की गंगा भी बोलते हैं, ठीक है, किसको, महानदी को छत्तीसगढ़ की जीवन रेखा बोलते हैं महानदी को। तो ये पूछा गया है भाई, किसको छत्तीसगढ़ की जीवन रेखा बोलते हैं, महानदी। छत्तीसगढ़ की गंगा कौन कहलाती है, महानदी। किस पर्वत का या क्षेत्र का प्राचीन नाम सुक्तिमती है, तो सिहावा का। महानदी का उद्गम कौन सा है, सिहावा है। आपको पूछेगा कि शिवनाथ नदी का उद्गम या तो पानाबरस की पहाड़ी देगा या गढ़चिरौली महाराष्ट्र देगा, अगर दोनों ऑप्शन में हो तो ये लगा देना, क्योंकि भाई अगर नया उद्गम दिखा रहा है, अगर पुराना ही रहता तो नया लिखता क्यों, अगर नया दिखा रहा है तो आपको नया को ही लेना है। बैलाडीला की पहाड़ी की जब बात आए तो 1210 मीटर नंदीराज ऊंची चोटी पढ़े हो भाई। देवगढ़ की पहाड़ी की जब बात आए तो आपको पता है ये कैमूर श्रृंखला का भाग है, ध्यान रखिएगा। मैं बार बार एक चीज को रटा दे रहा हूं आपको, ताकि आपसे गलती की गुंजाइश समाप्त हो जाए। एक प्रश्न आप गलत करके नहीं आओ, ये मेरा उद्देश्य है, मेरा क्लास का ये उद्देश्य है भाई। चलिए, छत्तीसगढ़ के छत्तीसगढ़ों को दो भागों में कौन सी नदी विभाजित करती है? जब बात आती है छत्तीसगढ़ के छत्तीसगढ़ों की, ठीक है, कितने गढ़ों की? छत्तीसगढ़ों की। इसमें महत्वपूर्ण याद रखना कलचुरी, कौन? कलचुरी। तो कलचुरी राजवंश के समय अगर देखेंगे तो इनकी जो दो शाखा दिखती है, एक रतनपुर की शाखा और एक रायपुर की शाखा, ठीक है, एक रतनपुर और दूसरा रायपुर की शाखा, ठीक है। आपने जब कलचुरी पढ़ा होगा तो इतिहास में पूरी चीजों का वर्णन देखे होंगे कि कब क्या है, एक समय के बाद कलचुरियों का विभाजन होता है, कैसे विभाजन होता है, विभाजन का कारण क्या है, ये बहुत अच्छे से आपको छत्तीसगढ़ के इतिहास की कक्षा में पढ़ने को मिलेगा। नहीं पढ़े होंगे तो जब इतिहास वाला पोर्शन कंप्लीट करेंगे तो संभवतः ये प्रश्न कहीं ना कहीं टकराएगा। क्लियर है? चलिए, अब बात आती है कि छत्तीसगढ़ के छत्तीसगढ़ों को दो भागों में विभाजित कौन सी नदी करती है। तो हमारे जो नन्हे मुन्ने जो बच्चे हैं जो पहली बार पढ़े हैं, एकदम बहुत सुंदर रूप से लगाएगा, देख लेने का कोई लगाएगा कौन सा, महानदी, ठीक है। और वहीं पे फिर लगेगा कि काश मैं HITAARTH IAS कोचिंग संस्थान का ऑनलाइन क्लास अगर पढ़ लेता तो मेरा एक प्रश्न गलत नहीं होता। इसका आपको आंसर याद रखना है कौन सा, शिवनाथ नदी। धोखे से आपको महानदी नहीं लगाना है, महानदी का यहाँ पे कोई काम नहीं है, ठीक है। शिवनाथ नदी के अगर उत्तर की ओर देखें तो उत्तर की ओर आपको मिलेगा अट्ठारहगढ़, ठीक है, और दक्षिण की ओर मिले देखेंगे क्या है, अट्ठारहगढ़। इस तरह छत्तीसगढ़ों में क्या है, छत्तीसगढ़ का विभाजन होता है। तो इसका अलग अलग क्या है, व्यक्ति ने अलग अलग इसका नाम दिया है। डंकनी संकनी नदी याद रखिएगा, ठीक है, बहुत महत्वपूर्ण है, ठीक है। डंकनी नदी वगैरह, डांगरी डोंगरी की पहाड़ी से इनका उद्गम होगा। संखनी नदी आप जो नंदीरा चोटी बैलाडीला पढ़े हैं, इसको याद रखना, संखनी नदी सबसे प्रदूषित नदी में शामिल होती है। तो प्रश्न इतने हैं कि एक चीज को अगर लेके अगर मैं बताना स्टार्ट करूं तो पूरा आपका जितना प्रश्न है उतने प्रश्न का समय सिर्फ इतना ही खा जाएगा। और मैं नहीं चाहता कि हम क्या है अपने क्या है जिस वे में चल रहे उस वे से भटक जाएं। क्लियर है? चलिए बढ़िया, ठीक है। हसदेव के बारे में बात बात बता चुका हूं, हसदेव के बारे में और जानकारी आपको और मिलेगी। क्लियर है? चलिए, नांदघाट किस नदी के किनारे स्थित है ये पूछ रहा है भाई। चलिए बताइए भाई। चलिए बढ़िया, नांदघाट की जब बात आए तो नांदघाट कौन सी नदी किनारे है? शिवनाथ नदी। किस नदी किनारे है? शिवनाथ नदी। सभी अच्छे से कमेंट कर रहे हैं, ईमानदारी से कमेंट कीजिए। क्लियर है? चलिए, जब बात आती है नांदघाट की तो नांदघाट किस नदी के किनारे है भाई? तो ये नांदघाट पहले तो पड़ेगा कहाँ पे, ये ध्यान रख लीजिए भाई, बेमेतरा जिला में पड़ता है, ठीक है। नांदघाट में शिवनाथ नदी वगैरह के किनारे है, यहाँ पे आपको मिलेगा हाफ नदी वगैरह भी आगे, यहाँ पे सकरी नदी वगैरह आगे यहीं पे विसर्जित होती है। इस बात को ध्यान रख सकते हैं भाई, हाफ नदी, सकरी नदी वगैरह यहीं पे आगे विसर्जित होती है। क्लियर है? महानदी के बारे में बहुत अच्छे से पढ़ चुके हैं। खारून नदी की जब बात आती है तो याद रखना पेटेचुआ की जो पहाड़ी वगैरह है, ठीक है, सॉरी खरखरा नदी वगैरह, है ना, इसको करेक्ट कर लेंगे, तो छोड़ दीजिए अभी। चलिए, है ना, ये खारून नदी के बारे में और डिटेल बताऊंगा। मनियारी नदी के बारे में याद रखना, मुंगेली क्षेत्र, सिहावल सागर वगैरह से उद्गम दिखेगा इसको। खारून नदी के बारे में शायद प्रश्न इसमें है, उसमें मैं इसका डिटेल जाऊंगा, ठीक है। चलिए, शिवनाथ नदी में मिलने वाली सबसे लंबी सहायक नदी कौन सी है, ये पूछ रहा है भाई, ठीक है। तो अगर आप देखेंगे तो ये लगभग ये दोनों नदी का लंबाई अस्सी चौरासी किलोमीटर, चौंसठ किलोमीटर दिखेगा। अरपा नदी का आपको लंबाई लगभग नब्बे सौ, सौ किलोमीटर दिखेगा। सबसे महत्वपूर्ण दिखता है 134 किलोमीटर जिसका प्रवाह क्षेत्र है मनियारी नदी, ठीक है। कुछ चीजों को जानबूझ के छोड़ा जाता है ताकि उसका एक्सप्लेन आगे वाले प्रश्न में अगर हो रहा है तो फिर उसमें करो तो ज्यादा मजा आता है। क्लियर है, याद रखना ये सिहावल सागर क्षेत्र, कहाँ? सिहावल सागर क्षेत्र ये पड़ेगा, ठीक है। यहीं से इनका क्या है, उद्गम दिखेगा मनियारी नदी का, ठीक है। इस बात को ध्यान रखना, मुंगेली बिलासपुर के मध्य सीमा रेखा बनाते हुए ये नदी प्रवाहित होती है। ताला गांव किस नदी के तट पर स्थित है? अपने थोड़ी देर पहले पढ़ा कि बात आती है ताला गांव, पूर्णतः अगर नाम देखें तो ये लिखा रहता है अमेरिकापा ताला गांव, ठीक है, अमेरिकापा या फिर लिखा रहता है ताला गांव, दोनों नाम वही है। ये किस नदी के किनारे स्थित है भाई? तो मनियारी नदी के किनारे स्थित है। मनियारी नदी 134 किलोमीटर, ठीक है। सिहावल सागर क्षेत्र, ठीक है, सिहावल सागर, ठीक है, कहाँ पे? मुंगेली, ठीक है। यहाँ से क्या है इनका आपको विशेष उद्गम दिखेगा। सबसे महत्वपूर्ण ये है, ये अमेरिका ताला गांव की जब बात आती है तो यहाँ पे स्थित है छत्तीसगढ़ के सर्व प्राचीन मंदिर देवरानी जेठानी मंदिर। कौन सी? देवरानी जेठानी मंदिर। ये जब देवरानी जेठानी मंदिर की जब बात आती है तो याद रखना सरबपुरी शासक की जो राज, रानियां थी सरबपुरी वंश की, इनके द्वारा ही ये मंदिर बनवाया गया है। ये प्रश्न इतना बार पूछा गया है, बार बार पूछा जाता है कि सर्व प्राचीन मंदिरों में अगर कोई नाम आता है तो देवरानी जेठानी मंदिर किस वंश की शासिकाओं ने बनवाए हैं या रानियों ने बनवाए हैं कहें, है ना, शासिका ना कहें रानी कहें ज़्यादा अच्छा होगा, है ना। तो नाम मिलेगा सरबपुरी वंश। ये जो है कहाँ पे है? अमेरिका का ताला गांव, ये मिलेगा बिलासपुर जिला। कौन सा जिला पड़ता है भाई? बिलासपुर। क्योंकि उद्गम आपने मुंगेली पढ़ा है तो फिर बोलेंगे सर ये मुंगेली में स्थित है क्या? नहीं, ये कहाँ पे है? बिलासपुर में है। इस बात को याद रखना। तो ये पूरा इनका निचोड़ है, इस बात को याद रखना बहुत महत्वपूर्ण है आपके लिए। बाकी चीजों के बारे में आपने पढ़ लिया है भाई।
चलिए अगला प्रश्न, तांदुला एवं खरखरा नदी किस नदी की सहायक नदी है, ये पूछना चाह रहा है। आपको ध्यान रखना है कि जब तांदुला और खरखरा की बात आए तो ये शिवनाथ की सहायक नदी है। शिवनाथ के जो दक्षिण से मिलने वाली कुछ नदियों का नाम लिख लीजिए आप, ठीक है। एक का नाम आपने याद रखा होगा भाई खारून, ठीक है। तांदुला और खरखरा भी तो आपने नाम सुना ही है, तांदुला, खरखरा। इसके अलावा इसमें कुछ नाम और चाहें तो और याद रख सकते हैं, जैसे नाम मिलता है जमुनिया वगैरह का, क्या नाम मिलता है, जमुनिया, ठीक है। ये भी आपको कभी पूछ देगा कि ये नदी किसकी सहायक नदी है जमुनिया, तो फिर बोलेगा सर अभी तक तो खारून, तांदुला और खरखरा में अटके थे, ये जमुनिया कहाँ से पैदा हो गए, तो ये याद रखिए। उत्तर से अगर इनके मिलने वाली नदियों का नाम बोले तो इनमें बहुत सारी नदियों का नाम आता है, ठीक है। इनमें जो आपने पढ़ा है आमनेर मुस्का पिपरिया पढ़े हैं, ठीक है, या आमेर लिखा रहता है। इसके अलावा मुस्का पिपरिया वगैरह पढ़ते ही हैं आप, ठीक है। आ, इसमें एक चीज़ और याद रख सकते हैं, हाफ नदी वगैरह का नाम तो विशेष ध्यान रखना ही है, ठीक है। इसके अलावा इसमें जो अरपा, ठीक है, मनियारी, ठीक है, लीलागर, तो ये कुछ नाम को भी याद रखना, ये किसकी सहायक नदी है, तो ये सहायक नदी है किसकी, शिवनाथ की। क्लियर है। तो ये कुछ नाम आपको बहुत अच्छे से रट के बैठना है भाई, बार बार इस नाम को लिखूंगा, आपको देखते ही इसका आंसर मिल जाएगा। खालिस्तान को उद्गम कांकेर जिले के भानुप्रताप तहसील के पहाड़ियों से हुआ है, तो इसका आपको सीधा सा आंसर याद रखना है तांदुला नदी। कौन सी नदी? तांदुला। तो कांकेर जिले के भानुप्रतापपुर तहसील के पहाड़ियों से जिसका उद्गम होता है, नाम मिलेगा क्या, तांदुला नदी। याद रखिए, तांदुला परियोजना वगैरह भी इसी में दिखेगा। खारून नदी की जब बात आए तो सुन लीजिए, रायपुर जो शहर है, ठीक है, इसी नदी के तट पर है। यहाँ पे याद रखना महादेव घाट, ठीक है, कभी नाम नहीं सुना होगा या फिर घूमने तो गए ही होंगे, ठीक है। विशेष रूप से निब्बा निब्बियों का जो पर्यटन स्थल है यही दिखता है, है ना। तो महादेव घाट याद रखिएगा, रायपुर क्षेत्र याद रख लीजिएगा। यहाँ पे कार्तिक पूर्णिमा में, कहाँ पे, कौन से समय, कार्तिक पूर्णिमा में यहाँ पे क्या है, मेला वगैरह का आयोजन होता है, विशेष रूप से याद रखना, ठीक है। तो ये कुछ नाम देखो, खारून नदी के बारे में रायपुर के तट में इतना तक ठीक है। महादेव घाट कहाँ पे है पूछ देगा तो याद रखना रायपुर। और यहाँ पे मेला कब आयोजन होता है ये अगर पूछे तो ये इसका अंतिम सवाल है, समझ आया। इस लेवल तक वो जा सकता है, इस लेवल तक आपको याद रखना है। जोंक की जब बात आती है तो आपको सोनबेरा का पठार याद आना चाहिए भाई, ठीक है। सोनबेरा का पठार अगर याद आया तो महासमुंद याद आना चाहिए भाई, ठीक है। सोनबेरा के पठार और महासमुंद की जब बात आए, जोंक नदी की बात आए तो व्यपवर्तन।
परियोजना ध्यान रख लीजिएगा। तो ये पूरी चीजें आपको एक साथ कनेक्ट करना है और ये इनका पूरा क्या है निचोड़ रहेगा। ये शिवनाथ नदी के बारे में बहुत सारी चीजें आप जानते हैं, ठीक है। शिवनाथ तथा खारून नदी का संगम किस स्थान पर है ये पूछ रहा है। ये प्रश्न एक दो बार आया है, याद रखना। इनका संगम आपको मिलेगा सोमनाथ। ये सोमनाथ पड़ता है बेमेतरा जिले में। कहाँ पड़ता है? बेमेतरा। मैं थोड़ा सा स्पीड पढ़ा दे रहा हूं ताकि आपका समय बहुत ज्यादा नुकसान मत हो। त्योहार का समय है, सभी व्यस्त रहते हैं, आपका दो मिनट भी समय मेरे कारण खराब हो ये मैं कतई नहीं चाहता। क्लियर है? इसलिए मैं कमेंट पे ध्यान बहुत कम दे रहा हूँ। अभी दो तीन चार दिन का क्लास ऐसे ही चलेगा, है ना। आप ईमानदारी से अपना कमेंट करिए, लाइक सब्सक्राइब कीजिए, है ना, अपने फ्रेंड्स को फॉरवर्ड कर दीजिए। बाकी आप इत्मीनान से उसका क्या है आंसर भेजते जाइए, बाकी क्या है मैं चीज़ों को इधर डील करते जा रहा हूँ। चलिए, शिवनाथ और खारून नदी के संगम किस स्थान पर, स्थान पर है अगर पूछे तो भाई सोमनाथ आपने आपको याद रखना है। याद रखना है यहाँ पे सोमनाथ की जब बात आती है तो यहाँ शंकर भगवान से संबंधित अगर मंदिर मिलेगा आपको सोमनाथ वगैरह, बहुत लोग उस तरह क्षेत्र में जाते हैं दर्शन करने, पर्यटन के रूप से भी महत्वपूर्ण है। राजिम की जब बात आई तो फिर यहाँ पे आपको याद रखना छत्तीसगढ़ का प्रयाग कहलाता है, ठीक है। पैरी, सोंडूर और महानदी का संगम। ये अंगारमोती माता मंदिर आपको पता है भाई, ये महानदी में, सॉरी धमतरी जिला वगैरह में मिलेगा आपको। क्लियर है? तो ये बात ध्यान रख लीजिए, ये प्रश्न में कुछ निकल के जो आया है वो आपके समक्ष है, ठीक है। तेरहवें नंबर का जो प्रश्न कहता है कि छत्तीसगढ़ की रानीपुर में प्रसिद्ध महादेव घाट का मेला किस नदी के तट पर लगता है, ये पूछ रहा है, है ना। ये सिगनाथ लिखा है भाई, इसको शिवनाथ कर देंगे, ठीक है। ये रानीपुर नहीं होना चाहिए मेरे हिसाब से, ये होना चाहिए रायपुर, है ना। तो इसको थोड़ा सा करेक्ट करेंगे, ठीक है, तो करेक्ट कर लीजिएगा भाई, रानीपुर नहीं होगा, ये रायपुर होना चाहिए, जिसको थोड़ी देर पहले मैं डील किया हूँ, है ना। चलिए इसको सुधार लीजिएगा, रायपुर होना चाहिए ये। छत्तीसगढ़ के रायपुर के प्रसिद्ध महादेव घाट का मेला किस नदी के तट पर लगता है? आपने थोड़ी देर पहले पढ़ा है भाई, खारून नदी के तट पर, ठीक है। और कब लगता है ये पूछे ये मेला, तो आपको बता देना है कार्तिक पूर्णिमा के अवसर पर, ठीक है। जनरली मेला वगैरह पूर्णिमा में होता है भाई, अमावस्या में नहीं होता, नहीं के बराबर देखोगे आप, ठीक है। तो सुधार लेंगे थोड़ा सा, है ना।
ठीक है, कार्तिक पूर्णिमा के अवसर पर ध्यान रखेंगे। बाकी चीज़ों के बारे में बहुत अच्छे से आपने पढ़ लिया है, तांदुला नदी के बारे में थोड़ी देर पहले पढ़ा है, तो पूरी चीज़ों को आप बहुत अच्छे से पढ़ रहे हैं। अगर मैं कमेंट पे ध्यान कम देता हूँ, आपका कमेंट कम लेता हूँ, तो इससे क्या है, आपका समय का थोड़ा सा बचाव होता है भाई, दो मिनट, चार मिनट, पाँच मिनट जो भी है। छत्तीसगढ़ की, छत्तीसगढ़ की न्यायधानी बिलासपुर नगर के मध्य से कौन सी नदी गुजरती है ये पूछे तो भाई इसका आंसर तो आपको पता होना चाहिए, अरपा नदी। ठीक है, अरपा नदी की जब बात आती है तो याद रखना बिलासपुर को। किसको याद रखोगे? बिलासपुर। बिलासपुर के अंतर्गत आप पहले पढ़ते थे खोंडरी खोखसरा की पहाड़ी। ठीक है, खोंडरी खोखसरा ये एक पहाड़ी है। ठीक है, जब बिलासपुर से 28वें नंबर का जो जिला है, समझना जीपीएम अलग नहीं हुआ था, तो ये गौरेला पेंड्रा मरवाही खोंडरी खोखसरा की पहाड़ी जो है बिलासपुर जिले में पड़ता था। जब ये 28वां नंबर का जिला जीपीएम जब बाहर हुआ तो ये खोंडरी खोखसरा की पहाड़ी क्या है, किसके अंतर्गत शामिल होता है, तो गौरेला पेंड्रा मरवाही। अब आपको अरपा नदी का उद्गम अगर पूछे तो जीपीएम याद रखना। क्लियर है। अरपा नदी पे एक परियोजना है, बहुत महत्वपूर्ण परियोजना है, भैंसाझार परियोजना। ठीक है, ठीक है, इस बात को याद रखना। ठीक है, अरपा वगैरह में आपको इनकी सहायक नदी मिलेगी। ठीक है, खारंग वगैरह, इस बात को ध्यान रखना, उसमें भी आपको परियोजना मिलेगी। केलो नदी महत्वपूर्ण है किस क्षेत्र के लिए? रायगढ़ के लिए। केलो नदी रायगढ़ की जीवन रेखा कहलाती है। केलो नदी या रायगढ़ जो है केलो नदी के तट पर स्थित है, याद रखना। इसी में एक परियोजना है जिसका नाम है दिलीप सिंह जुदेव। ये परियोजना संभवतः आपको एक बार और पढ़ने को मिलेगा, लेकिन मैं चाहता हूं कि मैं इतना बार आपको पढ़ाऊं कि जब प्रश्न जब आए ना तो वो आपको ऑप्शन देखने का जरूरत नहीं पड़ना चाहिए कि सर इसका आंसर क्या होगा। आपको देखते ही आपके दिमाग में क्लिक करना चाहिए कि सर जब आ, केलो नदी की बात आए तो रायगढ़ हमको याद रखना है, और रायगढ़ अगर याद आ गया और केलो नदी पढ़े मतलब दिलीप सिंह जुदेव परियोजना को तो हम भूलेंगे नहीं। क्लियर है। तो ये हसदेव नदी वगैरह के बारे में इस परियोजना बता चुका हूँ, खारून नदी के बारे में जितना होता था बता चुका हूँ। ये इनका पूरा निचोड़ है, याद रखना। बिलासपुर अगर शहर अगर कहें तो इसी के किनारे है, अरपा नदी के किनारे है, ध्यान रखिएगा। चलिए आज का अंतिम सवाल, लीलागर, खरखरा, खारून और जमुनिया छत्तीसगढ़ में से किस नदी की सहायक नदी है? और मुझे नहीं लगता इस प्रश्न का आंसर आप गलत देंगे, थोड़ी देर पहले इसको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया हूं। क्लियर है? तो ये रहा आज का पूरा निचोड़। इस क्लास से आपको मुझे ऐसा लगता है बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। जो बच्चे पढ़ चुके हैं, हो सकता है इसमें जितना आप पढ़ें उससे पढ़ा हुआ ही चीज़ दिखा हो, नया ना मिला हो, लेकिन आपको इतना चीज़ पता चला होगा कि यार ऐसा भी प्रश्न होता है। तटवर्ती क्षेत्रों को भी पूछा जाता है, नदी का सीक्वेंस भी पूछ लिया जाता है, किस नदी पे या किस नदी के तट पे किस तरह का मेला का आयोजन होता है ये भी पूछता है, किस नदी की लंबाई कितनी है। तो ये सब प्रश्न पूरा बना हुआ है और इस तरह का प्रश्नों को अगर आप डील कर पा रहे हैं तो ईमानदारी से आप सही पढ़ाई कर रहे हैं और इसी तरह से आपका अगर मेहनत साथ रहा तो आप क्या है वाकई में लक्ष्य तक पहुंच जाएंगे। क्लियर है? चलिए, सभी बच्चों का आंसर बहुत शानदार है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा भाई? लीलागर, खरखरा और खानून की बात आए तो शिवनाथ नदी। इतने को बहुत अच्छे से पढ़िए, सभी अच्छे से दिवाली मनाइए, ठीक है। समय है दीपावली का, मैं ऐसा कतई नहीं कहता किसी को त्यौहार मत मनाइए, पढ़ते रहिए ईमानदारी से। सब चीज़ का इंजॉयमेंट अपने लाइफ में बहुत आवश्यक है, लेकिन इसका मतलब कतई ये नहीं है कि आप इंजॉयमेंट कर रहे हैं या घूमने निकले, दिन भर घूम ही रहे हैं, पढ़ाई लिखाई पे ध्यान नहीं। बिल्कुल अपने लाइफ के लिए और अपने फ्यूचर के लिए अपना एक समय शेड्यूल फिक्स रखिए, वो आपके लिए ये होना चाहिए। और दूसरी सबसे महत्वपूर्ण सूचना, हम मजाक में भी किसी भी जानवर के आसपास या इर्द गिर्द फटाका नहीं फोड़ेंगे, इस बात को एकदम अच्छे से याद रखिएगा। हमारा एक छोटा सा मजाक किसी के लिए बहुत असहनीय पीड़ा या दर्द का कारण बन सकता है, इसीलिए आप सभी से विशेष अनुरोध है कि दीपावली के समय कोई व्यक्ति भी, चाहे कुत्ते, बिल्ली, गाय, बैल, भैंस जो भी हो, ऐसे जीव जंतु के आसपास कभी पटाखा नहीं फोड़ेंगे, इस बात को विशेष ध्यान रखिएगा। और बहुत सतर्कता से सावधानी पूर्वक आप लोग क्या है त्यौहार एंजॉय करिए। त्यौहार है मनाने का है, सबको खुशियां बांटने का समय है, और किसी के कारण और किसी को अगर दर्द हो तो ये फिर शायद हमारी खुशी वहाँ पे काम की नहीं। इसलिए ईमानदारी से पढ़ते चलिए, बातों को ध्यान रखिए। सभी को शुभ दीपावली, आपके जीवन में यह दीपावली रोशनी लेके आए, बस यही आशा करता हूँ। चलिए, धन्यवाद, शुभकामनाएं सभी को।